नमस्कार, आप देख रहे हैं POSTBULL न्यूज एंड Media और मैं हूं आपके साथ कविता जोशी। भारतीय Reserve Bank यानी RBI ने yes bank पर सख्ती बरतते हुए इससे पचास हजार रुपये निकासी की सीमा तय की है। RBI का यह आदेश 5 मार्च से लेकर अगले एक महीने यानी कि 3 अप्रैल 2020 तक लागू रहेगा। इसकी वजह से देश भर के yes bank ग्राहकों में डर कायम हो गया है और गुरुवार रात कई शहरों में yes bank के एटीएम में ग्राहकों की कतारें देखी गई। इसके अलावा केंद्रीय बैंक ने yes bank के निदेशक मंडल के अधिकारियों पर रोक लगाते हुए एक महीने के लिए एसबीआई के पूर्व डीएमडी और सीएफओ प्रशांत कुमार को एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में अपॉइंट कर दिया है। RBI द्वारा मौद्रिक सीमा निर्धारित करने के बाद से yes bank के जमाकर्ताओं को एटीएम से धन निकालने में मुश्किलों का सामना करना पड़ा। लंबी कतारों में खड़े ग्राहकों को कई मशीनें बंद पड़ी मिली तो कहीं एटीएम में पैसे नहीं थे। Yes bank के ग्राहकों को मुसीबतें तब बढ़ी जब उन्हें इंटरनेट बैंकिंग प्रणाली के माध्यम से पैसे ट्रांसफर करने में दिक्कत हुई। RBI ने कहा कि yes bank लगातार एनपीए की समस्या से जूझ रहा है, जिसके चलते ये फैसला लेना पड़ा है। RBI द्वारा जारी दिशा निर्देशों के मुताबिक yes bank में बचत, चालू या किसी अन्य जमा खाते में एक महीने के दौरान पचास हजार रुपये से ज़्यादा धनराशि नहीं निकाली जा सकेगी। इसके अलावा यदि किसी के बैंक में एक से ज़्यादा खाते हैं तो भी पचास हजार से ज़्यादा धनराशि नहीं निकाली जा सकेगी। दूसरी ओर एसबीआई बोर्ड ने yes bank में निवेश के लिए सैद्धांतिक स्वीकृति दे दी है। Yes bank को खरीद सकता है भारतीय स्टेट बैंक, हो सकता है ऐलान। सरकार ने भारतीय स्टेट बैंक और अन्य वित्त संस्थानों को पूंजी के संकट से जूझ रहे Yes Bank को खरीदने की दिशा में आगे बढ़ने के लिए मंजूरी दे दी है। उच्च स्तरीय सूत्रों ने यह जानकारी देते हुए कहा कि इस संबंध में जल्द ही कोई घोषणा की जा सकती है। देश के सबसे बड़े लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस RBI की बृहस्पतिवार को मुंबई में बैठक भी हुई, लेकिन यह पता नहीं चल सका कि क्या बैठक के एजेंडे में yes bank के अधिग्रहण का मुद्दा था या नहीं। Yes bank पर मॉनेटरी लिमिट की घोषणा के बाद आज Yes Bank का शेयर भारी गिरावट पर खुला। पिछले कारोबारी दिन छत्तीस दशमलव अस्सी के स्तर पर बंद होने के बाद आज Yes Bank का शेयर तैंतीस दशमलव पंद्रह के स्तर पर खुला। इसके बाद साढ़े नौ बजे यह सात दशमलव पैंतीस अंक यानी उन्नीस दशमलव सत्तानवे फीसदी की गिरावट के बाद उनतीस दशमलव पैंतालीस के स्तर पर कारोबार कर रहा है। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप देखते रहिए POSTBULL न्यूज़ एंड Media. और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे channel POSTBULL news and Media को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.